नमस्कार दोस्तों, खाद्य सुरक्षा विभाग ने ration card e kyc करवाना अनिवार्य कर दिया है। ऐसे नागरिक जो अपने ration card की ekyc करवा चुके हैं, उन्हें जल्द से जल्द ration card e K Y C status check करने की जरूरत है ताकि यह पुष्टि की जा सके कि ration card की ekyc पूरी हुई है या नहीं, क्योंकि अक्सर तकनीकी खराबी के कारण ekyc की प्रक्रिया अधूरी भी रह जाती है। ऐसे में ration card ekyc करने के बाद इसका स्टेटस चेक करना बेहद जरूरी है ताकि आप निश्चिंत हो सकें। ration card की ekyc स्टेटस चेक करने के लिए आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। आप घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से ही ration card ekyc का स्टेटस देख सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताएंगे कि आप कैसे ration card ekyc की स्थिति की जांच कर सकते हैं, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। Ration card ekyc, अगर आप ration card धारक है तो आपके लिए ये जानना बेहद जरूरी है कि खाद्य विभाग द्वारा ration card ekyc को अनिवार्य कर दिया गया है ताकि खाद्यान्न वितरण में हो रहे फर्जीवाड़े को रोका जा सके। कई आपात तत्व भी ration card खाद्यान्न योजना का लाभ उठा रहे हैं, जिसे रोकने के लिए खाद्य विभाग द्वारा ये बड़ा कदम उठाया गया है। यदि आप चाहते हैं कि आपको खाद्य सुरक्षा योजना के तहत राशन सामग्री का लाभ मिलता रहे तो आपके लिए भी ration card ekyc करना जरूरी है, क्योंकि खाद्य विभाग की ओर से यह अधिसूचना जारी हुई है कि अब उन उपभोक्ताओं को सरकारी राशन की दुकान से राशन सामग्री प्राप्त नहीं होगी जो ration card ekyc नहीं करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको राशन सामग्री सस्ते दरों पर मिलती रहे तो आपको और आपके ration card में दर्ज परिवार के सभी सदस्यों को जल्द से जल्द अपने ration card की ekyc करनी होगी। ऐसा न करने पर आपका नाम ration card लाभार्थी सूची से हटा दिया जाएगा। ration card की नई लिस्ट हो गई जारी, यहां से करें लिस्ट में अपना नाम। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के तहत देश के गरीब परिवारों को सरकारी राशन की दुकान से सस्ते दामों पर राशन सामग्री प्रदान की जाती है, लेकिन अब इसका लाभ सिर्फ वे उपभोक्ता उठा सकेंगे जिनके ration card की ekyc प्रक्रिया पूरी होगी। इसकी लास्ट डेट तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस है। अतः योग्य परिवारों को जल्द से जल्द आवश्यक कदम उठाते हुए ration card की ekyc करनी होगी। आप सरकारी राशन की दुकान से या राशन डीलर के माध्यम से पूर्ण करवा सकते हैं। ration card ekyc कैसे करें दो हज़ार चौबीस। Ration card ekyc कराने के लिए आपको राशन डीलर की दुकान पर जाना होगा। इसकी प्रक्रिया ऑफलाइन है, जहां आपको बायोमेट्रिक अंगूठा लगाकर kyc कराने की जरूरत पड़ेगी। बता दें कि इसके लिए सिर्फ मुखिया को ही नहीं बल्कि ration card में पंजीकृत परिवार के प्रत्येक सदस्य को राशन डीलर की दुकान पर जाकर बायोमेट्रिक अंगूठा लगवाना होगा। ekyc करने के बाद उपभोक्ताओं को इसकी पुष्टि करने के लिए ration card e K Y C status भी चेक करना होगा, क्योंकि अगर किसी तकनीकी खराबी के कारण ration card धारक का ekyc नहीं हुआ होगा तो उन्हें राशन सामग्री मिलनी बंद हो जाएगी। इसलिए उपभोक्ताओं को निश्चिंत होने के लिए एक बार ration card e K Y C status check कर लेना चाहिए। दो मिनट में घर बैठे करें ई ration card डाउनलोड, यहाँ देखें पूरा process. Ration card e K Y C क्यों करवाएं? राशन वितरण पर बढ़ते फर्जीवाड़े को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश जारी किया है कि प्रत्येक राज्य के सभी ration card धारकों को अपनी ekyc करवानी होगी।
इस योजना के तहत वे परिवार भी लाभ प्राप्त कर रहे हैं जो योजना का लाभ लेने के योग्य नहीं है, इसलिए ration card ekyc को अनिवार्य कर दिया गया है ताकि योग्य परिवारों की जानकारी खाद्य सुरक्षा विभाग को मिले और केवल उन्हें ही इस योजना के तहत लाभ प्रदान किया जा सके। ration card ekyc के लिए जरूरी दस्तावेज। आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि ration card की ekyc करवाने के लिए आपको केवल ration card और आधार कार्ड की आवश्यकता होगी। ध्यान रहे कि इसके लिए आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए। Ration card ekyc status check कैसे करें? ration card की ekyc प्रक्रिया में ration card में शामिल सभी सदस्यों के आधार कार्ड को वेरीफाई किया जाएगा ताकि योग्य परिवारों को ही इस योजना का लाभ मिल सके। बता दें कि सभी ration card डीलर मशीन की सहायता से अंगूठे और उंगलियों का निशान लेकर ration card की ekyc कर रहे हैं। अगर आपने अपने ration card की ekyc करवा ली है तो आपको इसका स्टेटस चेक करना होगा, जिसकी प्रक्रिया नीचे दी गई है। सबसे पहले आप खाद्य आपूर्ति विभाग की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash F C S dot up dot gov dot I N slash पर जाएं। इस आधिकारिक वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ में आपके राज्यवार खाद्य सुरक्षा पोर्टल नजर आएंगे। आप जिस राज्य के निवासी हैं उस राज्य के खाद्य सुरक्षा पोर्टल के लिंक पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने आपके राज्य का खाद्य सुरक्षा पोर्टल ओपन हो जाएगा। इस पोर्टल के मुख्य पृष्ठ में आपको अपना राशन नंबर दर्ज करना होगा। राशन नंबर दर्ज करने के बाद ration card ekyc status के विकल्प पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने ration card की पूरी जानकारी प्रस्तुत हो जाएगी। अगर आपका ration card ekyc हो गया होगा तो यहाँ आपको येस देखने को मिलेगा, अन्यथा नो देखने को मिलेगा। इस तरह आप अपना ration card ekyc status online check कर सकते हैं।